So hello guys, welcome back to my YouTube channel HSE Paramount. दोस्तों आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है Center of Gravity यानी कि CG। इस वीडियो में हम जानेंगे what is loads centre of gravity यानी किसी भी लोड का Center of Gravity CG क्या होता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि Center of Gravity होता क्या है यानी कि CG होता क्या है। Centre of gravity is the point around which an object's weight is evenly balance, यानी कि Center of Gravity किसी ऑब्जेक्ट का एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पे उसका पूरा का पूरा वेट बैलेंस होता है। The entire weight may be considered concentrated at this point, यानी जो ऑब्जेक्ट का इंटायर वेट है, पूरा का पूरा वेट है, उस पॉइंट पे कंसंट्रेटेड माना जाता है। यानी कि ओवरऑल दोस्तों Center of Gravity यानी कि CG किसी भी ऑब्जेक्ट का एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे उस ऑब्जेक्ट का जो टोटल लोड है वो बैलेंस माना जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, a suspended object will always move until its centre of gravity is directly below its suspension point, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्ट है जो कि हैंग है, अगर उसका जो Center of Gravity है उसके सस्पेंशन पॉइंट के बिल्कुल नीचे नहीं आएगा तब तक वो जो ऑब्जेक्ट है वो कंटिन्यूअस मूव करेगा।
जैसा कि दोस्तों अगर हम किसी मटेरियल को लिफ्ट करते हैं तो उस दौरान जो मटेरियल का CG है यानी कि Center of Gravity है, वो जो हम जिस इक्विपमेंट से लिफ्ट करेंगे उसके सस्पेंशन पॉइंट यानी हुक के बिल्कुल नीचे होगा, तो वो जो हमारा लोड होगा वो लिफ्ट होने के बाद बिल्कुल भी मूव नहीं करेगा। और इन केस जो हमारा CG है मटेरियल का वो सस्पेंशन पॉइंट यानी हुक के बिल्कुल नीचे नहीं रहेगा, तो उस दौरान जो मटेरियल हम लिफ्ट करेंगे तो वो मूव करेगा। तो इसीलिए जब भी हम कोई लिफ्टिंग एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं तो उस दौरान हमें यह ध्यान देना है कि जो क्रेन का हुक वो मटेरियल के बिल्कुल CG के ऊपर होना चाहिए। अगर वो ऊपर नहीं होगा तो वो लोड लिफ्ट होने के बाद वो मूव करना स्टार्ट करेगा।